कोरिया जिला प्रशासन ने देशी उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए सीमार्ट शुरू किया है बैकुंट पूर में प्रदेश के इस पहले सीमार्ट के शुरू होने से स्थानेस तर पर रोजगार के अफ़सर भी पैदा होंगे प्रदेश के ग्रही मंत्री तामरध्व साहु ने सी मार्ट का उधगाटन करते हुए कहा कि इस पहल की पूरे प्रदेश में चर्चा हो रही है उन्होंने कहा कि सी मार्ट के जरिये महिला समुहों त्वारत तैयार किये गए देशी सामानों को बड़ा बाजार मिल सकीगा तो मार्केट उपलग उकराने की द्रिश्टी कोई से बड़े-बड़े फरसन नाम होता है तो सी मार्ट चर्ट इस नाम से हर जिले में प्रिक्ला को में जाएगा तो जितने में हमारे पादक हैं तो सामान यहाएगा, बड़ाएं ही दिक्री करेंगी, बड़ी गात इसने एक रहएगी कि सुधता इसमें रहेगा, कीमिकल इफितल्ची नहीं मिलेगा, बाहर भी इसको आपने पादपात को प्रदर्शित करने वाले जनकपुर महिला समूहू की संचालिका नेलीमा चतुरवेदी ने बताया कि यहाँ ज्यादातर उत्पाद हातों से बनाए गये हैं इसलिए इनका विशेश महत्व है आजे हमें हमारे गाउं गाउं से किसान महिलाओं का उत्पादी गुठान वारा जो समगरी तयार की गई है सारे समगरियों को 300 प्रकार के समगरी को विक्री करने का एक छट के नीचे आउशर मिला इस सी मार्ट के माध्यम से हमारे गाउं की दीदियों के बनाए हुए प्रोडक्ट विक्री होंगे जो बहलाएं जो दीदियां गाउं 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 तक उनके सही मूले नहीं मिल पाते थे उनको बेचने का सही मार्केट नहीं मिल पाता था आज इस सी माट के माध्रम से हमारे सारे स्प्रोडक्ट का विक्री होगा और उनको ससक्त बनने का आउसर मिलेगा गौर तलब है कि जनकपूर महिला समूह को अपने नवाचारों के लिए राश्चुपती और प्राश्चुपती प्रधान मंत्री सहित अन्य मंत्रियों के हाथों अनेक पुरस्कार मिल चुके हैं इस समूह के उत्पादों को देश के विभिन भागों में बड़े पैमाने पर सराहना भी मिल चुकी है